Welcome dear students, मैं शिवम और आप जुड़े हुए हैं JNV Maths के साथ। आज हम आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए लेके आए हैं अगला चैप्टर जिसका नाम है Profit and Loss. इस चैप्टर को समझने के लिए बहुत सी चीज़ें आपका जानना ज़रूरी है। Profit क्या होता है, Loss क्या होता है, क्रय मूल्य क्या होता है, यानी क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य में क्या अंतर है। क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, लाभ और हानि, इस सब से सना हुआ ये पूरा चैप्टर है और इसी पर सारी बातें होगी। बहुत ही इजी चैप्टर है। सबसे पहले आपको समझना होगा कि ये Profit होता क्या है। Profit को हिंदी में बोलते हैं डियर स्टूडेंट्स लाभ, ठीक है। इसके बाद आपको समझना होगा कि ये Loss क्या होता है, हिंदी में बोलते हैं इसको हानि। इसके बाद आपको समझना होगा क्रय मूल्य क्या होता है। क्रय मूल्य, ठीक है, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं Cost Price. इसके बाद होता है विक्रय मूल्य, इसका मतलब होता है Selling Price. ये सभी क्या होता है, कैसे इसको समझेंगे, ये जरूरी है। Profit मतलब लाभ, Loss मतलब हानि। लाभ और हानि तब होगा जब ये क्रय मूल्य वाली बात होगी। क्रय मूल्य का मतलब क्या होता है? क्रय मूल्य का मतलब होता है डियर स्टूडेंट Cost Price, यानी कुछ ना कुछ हमारे पास आना। फॉर एग्जाम्पल, शिवम सर की आपने किताब खरीद ली, किताब को आपने खरीदा, वो आपका क्या है, क्रय मूल्य है उस किताब का। जैसे कि मेरे से आपने वो किताब फोर हंड्रेड रुपीज में खरीद ली, that means उस किताब का आपके लिए क्रय मूल्य कितना है, चार सौ रुपये। और क्रय मूल्य का मतलब क्या हो गया, कोई भी चीज आपके पास आ रही है, आप कुछ ला रहे हैं, कुछ एक्सेप्ट कर रहे हैं और वो वस्तु आपके पास आई है। जैसे ये पेन है, मैं इसको खरीद रहा हूं, मैंने दस रुपये में इसको खरीदा है, that means ये मेरे पास आएगा और इस खरीदारी को बोलते हैं क्रय मूल्य यानी Cost Price. अब बात करते हैं विक्रय मूल्य यानी Selling Price की। ये क्या होता है? ये मैंने पेन खरीदा था, कितने में खरीदा था, दस रुपये में खरीदा था। मैंने बोला कि देखो अरुण, मान लीजिए आपका नाम है, ये पेन लीजिए, मैं आपको पंद्रह रुपये में बेचता हूँ। और जब मैं आपको बेच रहा हूँ मतलब मेरे हाथ से ये छीना जा रहा है, आपको मैं दे रहा हूँ, यानी मैं खुद इसे रिजेक्ट कर रहा हूँ, आपको दे रहा हूँ, that means वो होगा Selling Price यानी विक्रय मूल्य। मैं आपको बेच रहा हूँ, सेल कर रहा हूँ और आप मुझसे क्या कर रहे हैं, खरीद रहे हैं, ठीक है। तो जब मैं सेल कर रहा हूँ तो ये मेरी दृष्टि में क्या है, इसका विक्रय मूल्य है। क्या है, विक्रय मूल्य है। अब एक बात को समझिए, यही पेन मैंने कितने में खरीदा, दस में खरीदा, और मैंने आपको सेल कितने में किया, पंद्रह रुपए में किया। That means मुझे क्या हुआ, पांच रुपए का Profit हुआ। क्या हुआ, पांच रुपए का Profit हुआ, फायदा हो गया ना भैया, दस में खरीद के पंद्रह का बेच दिया। तो Profit का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज में फायदा होना, ठीक है। इसके बाद आता है Loss. Loss अगर मैं यही पेन दस रुपए का खरीद के अगर आपको पांच का बेचता, सात का बेचता, तो वो कम प्राइस में बेचता जिसमें मैंने खरीदा, तो मुझे क्या होता, घाटा होता, तो उसे बोलते हैं हानि। सिर्फ इतना सा ही समझना है इसको। अब सवालों पे ध्यान देंगे और सवालों से इसे समझेंगे कि किस किस तरीके के यहाँ पे प्रश्न आएंगे।
पहला सवाल, किसी वस्तु को 800 रुपये में खरीदकर 900 रुपये में बेच दिया गया। ठीक है, किसी वस्तु को 800 रुपये में खरीद कर 900 रुपये में बेच दिया। अब इसमें क्या हुआ है, लाभ या हानि जो भी हुआ है उसका प्रतिशत ज्ञात कीजिए। यानी इसने कहा है कि एक वस्तु थी, उसको 800 रुपये में खरीद लिया और उसको 900 में बेच दिया वापस, और इसके बाद जो लाभ हुआ है वो कितने प्रतिशत लाभ हुआ है इसकी प्राइस से। इसका मतलब क्या है, मान के चलिए कि ये कोई भी एक लैंप है और हमने वो लैंप है ना 800 रुपये में मैंने वो परचेज कर लिया। क्या कर लिया, परचेज कर लिया। जब मैंने इसको 800 रुपये में परचेज किया, दैट मीन्स उसका क्रय मूल्य कितना माना जाएगा, 800 रुपये। 800 रुपये में मैंने क्या कर लिया, उसको खरीद लिया। ठीक है, अब मैंने क्या किया कि ये लैंप मुझे पसंद नहीं आया, मैंने सोचा मेरे दोस्त को बेच देता हूँ। मैं गया अपने दोस्त के पास, ये लैंप लेके, ये देख क्या लैंप, इतना ज़बरदस्त लैंप मैंने ज़िंदगी में पहले कभी नहीं देखा। और वो खुश होगा, वो कहेगा यार यार ये तो मेरे को चाहिए, क्योंकि मुझे तो बेचना है ना, तो मैं उसके बेचने के लिए अपना माइंड यूज़ करूंगा और माइंड यूज़ करने के लिए उस लैंप की ढेर सारी तारीफ करूंगा। तब वो कहेगा मुझे दे दे। मैंने कहा यार नहीं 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 मैं नहीं दे सकता, ये नया ले ले तो कहीं और से ले ले। फिर वो कहेगा नहीं मुझे अभी चाहिए, और मैं उसे बोलूँगा नौ सौ रुपये में दे दूंगा, मुझे इतने का ही आया है। अब वो कहेगा दे दो। तो मैंने क्या कर दिया, उसको सेल कर दिया, बेच दिया। और बेचना होता है विक्रय मूल्य। कितने रुपए में, नौ सौ रुपये में। कितने में बेच दिया, नौ सौ रुपये में। यहां पे मुझे क्या हुआ डियर स्टूडेंट्स, क्या हुआ है, Profit हुआ है। कितने रुपए का Profit हुआ है, सौ रुपये का Profit. 800 को खरीद कर 900 में बेच देंगे किसी को तो सौ रुपये का ये क्या हुआ है, Profit हुआ है, यानी फायदा हुआ है। क्या हुआ है, फायदा हुआ है, लाभ हुआ है। इस स्थिति में इसने ये पूछा है कि लाभ हुआ है या हानि, अगर वो हुआ है तो कितना प्रतिशत हुआ है वो ज्ञात कीजिए। यानी कितना हुआ है वो नहीं ज्ञात करना, कितना प्रतिशत हुआ है वो ज्ञात करना है। ठीक है, अच्छा Profit कितना हुआ है, Profit कितना हुआ डियर स्टूडेंट्स, याद रखिएगा लाभ ज्ञात करना हो या हानि प्रतिशत ज्ञात करना हो, कुछ भी ज्ञात करना हो, ठीक है, दोनों के लिए फॉर्मूला एक ही है कि आपको कुल कितना लाभ या हानि हुआ है बटा में वो उसका क्रय मूल्य कितना था गुणा में हंड्रेड, गुणा में हंड्रेड। तो यहाँ पे तो हमें लाभ हुआ है यानी Profit हुआ है, तो Profit का परसेंटेज निकालेंगे तो कितना आएगा, हमें Profit कितना हुआ हंड्रेड रुपीज़ का, वो कितने की वस्तु थी, आठ सौ की वस्तु थी, गुणा में क्या लगा दीजिए, हंड्रेड लगा दीजिए, दो जीरो से दो जीरो क्या कर दीजिए, कट कर दीजिए, हज़ार ओ सॉरी हंड्रेड बटा में क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, दो के पहाड़े पे कट जाएगा या चार के पहाड़े पे कट जाएगा, और ये आ जाएगा बारह सही एक बटा दो प्रतिशत। हमें कितना लाभ हुआ है, बारह सही एक बटा दो प्रतिशत या पच्चीस बटा दो प्रतिशत या फिर बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत। कोई भी ऑप्शन आपके आंसर में हो सकता है, ये मिक्स फ्रैक्शन में हो सकता है, पॉइंट्स में हो सकता है, डायरेक्ट फ्रैक्शन में हो सकता है, तो वो ऑप्शन पे डिपेंड करता है। ऐसे सवाल आएंगे, लेकिन Profit and Loss के लिए पूरा दिमाग लगाना पड़ेगा। आप इजीली इन क्वेश्चंस को नहीं कर सकते कि सोचोगे कि ठीक है भैया ये एक कर दिया तो सारे ही हो गए, नहीं होगा। Profit और Loss के अंदर बेहतरीन ट्रिक्स का यूज होगा, हर प्रश्न के अंदर एक अलग ही दिमाग लगाया होगा। अगला सवाल, किसी वस्तु का क्रय मूल्य बयासी सौ रुपये था। एक वस्तु है डियर स्टूडेंट्स और उसका क्रय मूल्य है ना बयासी सौ रुपये है, यानी आठ हजार दो सौ रुपये है। क्रय मूल्य क्या है, मतलब उसको खरीदा गया है कितने में, बयासी सौ रुपये में। ठीक है, सवाल लिख लेते हैं, किसी वस्तु का क्रय मूल्य बयासी सौ रुपये है था, सॉरी, तो बताओ बीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए ये था, तो बताओ बीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए इस वस्तु को कितने रुपए में बेचा जाए। अब ये कह रहा है कि इस वस्तु का, ठीक है ये वस्तु मैंने परचेज कर ली, ठीक है, कि इसका क्रय मूल्य कितना है डियर स्टूडेंट्स, बयासी सौ रुपये है। अब मुझे इसको सेल करना है, मुझे नहीं पसंद ये, जब मुझे इसको सेल करना है ना तो इसको कितने में करूं कि मुझे है ना बीस प्रतिशत क्या हो जाए, लाभ हो जाए। क्या हो जाए, बीस प्रतिशत क्या हो जाए, लाभ हो जाए। बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन है। सिंपल सा बात है कि किसी भी चीज के लिए आप हंड्रेड उसको टोटल मानते हैं, यानी ये बयासी बयासी सौ रुपये है ना, ये टोटल कितने परसेंट मानते हैं हम, इसको हंड्रेड परसेंट मानते हैं। इस टोटल में से कितना परसेंट लाभ आना चाहिए, ट्वेंटी परसेंट लाभ आना चाहिए। यानी सौ रुपये की, सौ की तो ये चीज़ है, सौ तो है, हंड्रेड तो है, प्लस में ट्वेंटी हो जाना चाहिए, हंड्रेड में से इतना इसको Profit हो जाना चाहिए। क्या हो जाना चाहिए, इतना इसको Profit हो जाना चाहिए, तब इसको ट्वेंटी परसेंट Profit माना जाएगा। ठीक है, तो ये बयासी सौ रुपये है, अगर Profit होगा तो सौ में क्या हो जाएगा, वो प्लस हो जाएगा। तो सौ प्लस में कितना परसेंट होना चाहिए, ट्वेंटी परसेंट होना चाहिए। बटा में जीरो जीरो लगा दीजिए, दो जीरो से दो जीरो का कैंसिल हो गई, बयासी गुना में एक सौ बीस, क्या बच गया डियर स्टूडेंट्स, बयासी गुना में एक सौ बीस। तो एक सौ बीस की किससे गुना कर दीजिए, बयासी से कर दीजिए। दो जीरो जीरो, दो दूनी चार, दो एकम दो, आठ जीरो जीरो, आठ दूनी सोलह, कैरी वन, आठ एकम आठ और एक नौ, ये आ गया अठानवे सौ चालीस रुपये। यानी अगर इसका, इसको अठानवे से चालीस रुपये में बेचें, कितने में बेचें, अठानवे सौ चालीस रुपये में अगर इसको बेचा जाए तो इसको बीस प्रतिशत इस प्राइस से बेनिफिट हो जाएगा। तो इसका बीस प्रतिशत इस प्राइस से बेनिफिट हो जाएगा। हमने ये डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर ली, इसका मतलब ये आपने समझा है, हमने डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर ली। सिंपली बात ये थी क्योंकि यहाँ पे क्रय मूल्य दिया गया था। क्या दिया गया था, क्रय मूल्य दिया गया था। क्या दिया गया था डियर स्टूडेंट्स, क्रय मूल्य दिया गया था। क्रय मूल्य दिया गया था तब ऐसा हमने किया है, क्योंकि क्रय मूल्य वाली चीज को बेचना है तो हमने डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दिया ट्वेंटी परसेंट Profit के साथ। ठीक है, अगला सवाल देखिए, थोड़ा सा आप समझ जाओगे कि मैं क्या कहना चाहता हूं। किसी वस्तु को ग्यारह सौ नब्बे रुपए में बेचने पर, कोई वस्तु थी, कोई वस्तु थी, किसी वस्तु को ग्यारह सौ नब्बे रुपए में बेचने पर, ठीक है, थर्टी परसेंट हानि होती है, थर्टी परसेंट हानि होती है, तो उसका क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। यहां पे अब की बार क्या दिया हुआ, बेचकर, मतलब यहां पे दिया तो क्या है, विक्रय मूल्य दिया है। पहले क्या दिया था, क्रय मूल्य दिया किया था, थर्टी परसेंट हानि होती है, थोड़ा सा चेंज हुआ है। जब भी क्रय मूल्य हो, क्या हो डियर स्टूडेंट्स, क्रय मूल्य दिया हो, कुछ भी दिया है और उसमें लाभ और हानि कुछ निकालना है, तो उसके अंदर फॉर्मूला लगाएंगे कि क्रय मूल्य तो दिया है, उसमें लाभ होगा सौ प्लस में लाभ, अगर लाभ होगा तो, अगर उसमें हानि का ऑप्शन आए तो सौ माइनस में हानि, और इसके बटा में क्या होता है डियर स्टूडेंट, सौ होता है। ये फॉर्मूला लगेगा जो पिछले सवाल में हमने लगाया था। लेकिन यहीं अगर बात हो जाए विक्रय मूल्य देने की, तो क्रय मूल्य ज्ञात करना है तो इसकी रकम पलट जाएगी। क्रय मूल्य ज्ञात करना है, विक्रय मूल्य दिया गया है तो विक्रय मूल्य गुणा में सौ बटा में लाभ प्लस में सौ, या 100 माइनस में हानि, ये फॉर्मूला लगेगा। तो ये उल्टा जो हो जाएगा फॉर्मूला। पहले हमने क्या किया था, पहले वाले सवाल में बयासी सौ गुना में किया था 120 बटा में 100, क्योंकि इसमें 20% क्या हो रहा था, बेनिफिट हो रहा था, ठीक है, बेनिफिट हो रहा था, वो ऊपर आ रहा था। लेकिन यहाँ पे क्या था, क्रय मूल्य था, यहाँ पे क्या है, विक्रय मूल्य है। तो 1190 कितना Loss हो रहा है, 30% का, तो 100 माइनस में 30, 70, क्या बच गया, 70। लेकिन ये 70 अब ऊपर नहीं आएगा, कहाँ आएगा, नीचे आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि ये हमारे पास क्रय मूल्य नहीं है, विक्रय मूल्य है। जीरो से जीरो कैंसिल है, सेवन वन जा सेवन, चार बच गए, सात सते उनचास, सत्रह गुना में सौ, सत्रह सौ रुपये। क्या आ गया डियर स्टूडेंट्स, सत्रह सौ रुपये। ग्यारह सौ नब्बे रुपये की चीज़ को अगर ग्यारह सौ नब्बे रुपये में बेच, आ, किसी चीज़ को बेच दिया और थर्टी परसेंट हानि हो रही है, तो मतलब उसका क्रय मूल्य कितना था, सत्रह सौ रुपये था। सत्रह सौ रुपये की चीज़ को ग्यारह सौ नब्बे में बेच दिया, तब इसको थर्टी परसेंट की हानि हुई थी, तब उसको थर्टी परसेंट की हानि हुई थी। बड़ा ही ट्रिकी क्वेश्चन है और ये फॉर्मूले है ना, ये आपको सीखने पड़ेंगे और ये प्रैक्टिस से आएंगे डियर स्टूडेंट्स, ये प्रैक्टिस से आएंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको सवाल समझ में आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर, अ, बताएं। और साथ में ये भी कहना चाहूँगा सभी स्टूडेंट्स से, लाइक कर दिया करो, लाइक नहीं करते हो आप। अगला सवाल, किसी वस्तु को पंद्रह प्रतिशत की हानि से बेचने पर, कोई वस्तु है, ठीक है, हम लिखते हैं किसी वस्तु को पंद्रह प्रतिशत हानि पर बेचने से या बेचने पर पच्चीस सौ पचास रुपये प्राप्त होते हैं, पर पच्चीस सौ पचास रुपये प्राप्त होते हैं, तो बताओ बीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए, तो बताओ बीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए उसे कितने में बेचना चाहिए। इसको कई तरीकों से आप हल कर सकते हैं। सिंपली आप इसका Profit and Loss दोनों का यूज करके बहुत ही आसानी से इसे सोल्व कर सकते हैं, लेकिन हम इसको बेसिक नॉलेज से करेंगे ताकि उस तरीके को आप कभी ना भूलें। और बेसिक क्या कहता है, अभी हमने एक सवाल किया था कि किसी भी सवाल में बेचने के ऊपर यानी विक्रय मूल्य बताया गया हो कितना है? पच्चीस सौ पचास रुपये। कितना है? पच्चीस सौ पचास रुपये। और बताया गया हो कि इस पे क्या हो रही है, हानि या लाभ हो रहा है, हमें बता दिया कि पंद्रह प्रतिशत की हानि हो रही है, तो हम उसका क्रय मूल्य ज्ञात कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं डियर स्टूडेंट्स? क्रय मूल्य ज्ञात कर सकते हैं। और क्रय मूल्य ज्ञात करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला था, क्या था कि विक्रय मूल्य गुणा में हंड्रेड बटा में हंड्रेड माइनस में लाभ या हानि, माइनस प्लस कर रहा हूं क्योंकि अगर लाभ होता तो प्लस हो जाता, हानि होती है तो माइनस हो जाती है। समझ में आ रहा है ना? तो हाँ, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, क्रय मूल्य ज्ञात कर देंगे। क्या कर देंगे? क्रय मूल्य ज्ञात कर लेंगे। विक्रय मूल्य कितना है? पच्चीस सौ पचास रुपये है, गुणा में क्या है? सौ है। हमारी हानि कितनी हो रही है? पंद्रह प्रतिशत हो रही है, तो सौ में से पंद्रह गया पिचासी। ठीक है, यहां से इसे कट कर सकते हैं, पांच के टेबल में काट सकते हैं। ठीक है, तो ये पांच के टेबल में फाइव वन ज़ा फाइव, थर्टी फाइव, सत्रह पे कट गया। ये पांच के टेबल में काटेंगे तो कितने पे कट गया, सॉरी इसको काटेंगे, ठीक है, पाँच पाँच पच्चीस होता है, फिर पाँच एकम पाँच हो गया, फिर जीरो हो गया, पाँच सौ दस। और हमें पता है सत्रह एकम सत्रह और सत्रह तिया इक्यावन, ये कितना आ गया, थर्टी आ गया। तो क्रय मूल्य कितना आ गया, थर्टी इंटू हंड्रेड यानी तीन हजार रुपये। तो ये क्या आ गया हमारा, क्रय मूल्य आ गया। तो इस वस्तु पे अब क्या करना है, बीस प्रतिशत लाभ कमाना है और उसे बेच देना है। तो तीन हजार गुणा में बीस प्रतिशत लाभ का मतलब वन ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड, क्योंकि यहाँ पे अब क्या है, क्रय मूल्य है, यहाँ पे अब क्या है, क्रय मूल्य है। तो सिंपल सी बात है, जीरो से जीरो कटो, ये भी जीरो से बारह तिया छत्तीस, यानी छत्तीस सौ रुपये में अगर इसे बेचें, इसी वस्तु को अगर छत्तीस सौ रुपये में बेच दिया जाए तो ट्वेंटी परसेंट क्या हो जाएगा, Profit हो जाएगा। ट्वेंटी परसेंट क्या हो जाएगा, Profit हो जाएगा। ठीक है, अच्छा अब दूसरे तरीके में देखिए आप, ये तो था बेसिक स्टैंडर्ड जो आपके समझ में आ गया होगा। दूसरे में क्या है, पंद्रह परसेंट हानि हुई है, इसको बेचा पच्चीस सौ पचास रुपये में, हानि कितनी हुई है, पंद्रह परसेंट हुई है। ठीक है, दूसरा केस क्या है, बीस परसेंट हमें लाभ चाहिए भैया, सिंपल सी बात है, यही बात थी, बीस परसेंट हमें लाभ चाहिए। ठीक है, तो चाहिए क्या, इतना, कितने में से, हंड्रेड में से, मिला क्या, पिचासी, माइनस करने के बाद मतलब रहा कितना, पिचासी परसेंट, कितने में से, हंड्रेड में से, गुणा में क्या इसका विक्रय मूल्य है, गुणा में क्या इसका विक्रय मूल्य। अब इसे जब गुणा करेंगे वही उत्तर आएगा, छत्तीस सौ रुपये। लेकिन हमें इस तरीके से नहीं करना है, हमें इसके बेसिक स्टैंडर्ड फॉर्म से करना है। हमें निकालना आना चाहिए कि क्रय मूल्य हम कैसे निकाल सकते हैं, हम विक्रय मूल्य कैसे निकाल सकते हैं। हमें रट्टाफिकेशन पे नहीं लगना है, क्योंकि जो हम कर रहे थे वो रट्टाफिकेशन था, ये जो है ये ट्रिक्स है, सॉरी ये जो है रट्टाफिकेशन है और ट्रिक्स है, और रट्टाफिकेशन और ट्रिक्स को याद करना मुश्किल हो जाता है एज कंपेयर टू बेसिक ठीक है, और मम्मी पापा को याद नहीं करना पड़ता क्योंकि वो हमारा बेसमेंट है, वहाँ से हम हमेशा ही उनके पास रहते हैं, मम्मी पापा मम्मी पापा करते रहते हैं, उनको याद करने के लिए किसी ट्रिक की ज़रूरत नहीं होती। तो सेम एज अगर इसका बेसिक अगर क्लियर है तो हमें किसी ट्रिक की ज़रूरत नहीं है। विक्रय मूल्य दिया गया है, लाभ या हानि दिया गया है, उसका क्रय मूल्य निकाल दो। क्रय मूल्य दिया गया है, लाभ या हानि दिया गया है, उसका विक्रय मूल्य निकाल दो। दोनों के लिए फॉर्मूला है, मैंने बता दिया है आपको फॉर्मूला क्या है। ठीक है डियर, अगला सवाल, एक और सवाल कर लेते हैं इस क्लास में। काफ़ी बच्चे बोलते हैं कि सर काफ़ी कम टाइमिंग की वीडियो रहती है, बीस ही मिनट की वीडियो रहती है, क्यों आप घंटे की नहीं बनाते? तो मैं ये सोचता हूँ कि घंटे की वीडियो बना दूंगा तो आप सो जाएंगे। मैथ है ना ये, एक घंटे नहीं पढ़ सकते लेकिन एक घंटे प्रैक्टिस कर सकते हैं। किसी वस्तु को 630 रुपये में बेचने पर 10% हानि होती है। कोई वस्तु है, किसी वस्तु को 630 रुपये में बेचने पर 10% हानि होती है। अब हमें पता लग गया कि ये इसका विक्रय मूल्य, ये इसकी हानि हो गई। तो बताओ 910 रुपये बेचने में कितना प्रतिशत लाभ होगा? अब ये कह रहा है तो बताओ अगर अपन 910 रुपये में बेचे ना इसको, लाभ कितना होगा? प्रतिशत ना, लाभ प्रतिशत कितना ये निकालो, इसने डायरेक्ट बोल दिया। ठीक है, कितने प्रतिशत लाभ हमें पता है। अगर वो वस्तु का विक्रय मूल्य छह सौ दस रुपये है, सॉरी छह सौ तीस रुपये है, तो 100 बटा में हानि कितनी हुई? 90 रुपये है। यही फॉर्मूला था ना, विक्रय मूल्य गुणा में 100 बटा में 100 माइनस में हानि या 100 प्लस में लाभ। 0 से 0, 7 पे ये कैंसिल हो गया, इज इक्वल टू 700। ये क्या है? ये क्रय मूल्य है। ये क्या है? क्रय मूल्य है इसका। 700 रुपये की चीज है। अब इस 700 रुपये की चीज को अगर 910 रुपये में बेचा जाए तो लाभ कितना हो गया? 210 रुपये। और लाभ प्रतिशत निकालने का फॉर्मूला क्या है? लाभ यानी 210 बटा में क्रय मूल्य यानी 700 गुणा में 100, दो जीरो से दो जीरो, सात तीन इक्कीस, थर्टी परसेंट। लाभ प्रतिशत बराबर कितना आ गया? थर्टी परसेंट, क्योंकि ये जीरो भी तो है यहाँ पे। ऐसे याद किया जाता है, ऐसे इन सवालों को किया जाता है, ऐसे ही इसकी ट्रिक्स लगाई जाती है। दैट मीन्स ट्रिक्स ही सब कुछ नहीं है, बेसिक है ये, ट्रिक नहीं है। और बेसिक से कीजिए, इस सवाल को और भी तरीके से हल किया जा सकता था, बहुत तरीके हैं, चार तरीकों से अलग अलग हल किया जा सकता है, लेकिन हमें वो चार तरीकों से मतलब नहीं है, हमें बेसिक वाले तरीकों से मतलब है, ताकि हमारा सवाल हम झट से सही कर पाएँ। तो ये हमने झट से सही किया है।
उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी क्लास पसंद आ रही है। उम्मीद करता हूं कि आप सब्सक्राइब भी कर चुके होंगे। उम्मीद करता हूं आप कमेंट भी कर रहे होंगे। उम्मीद करता हूं कि आप हमारी वेबसाइट से डेली क्विजेज भी खेलते होंगे और उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने हमारी बुक को भी परचेज कर लिया होगा, ताकि मिशन बुनियाद हो या सुपर हंड्रेड हो, वो एंट्रेंस एग्जाम आप क्रैक कर सको। अगर किसी को मिशन बुनियाद या सुपर हंड्रेड की बुक परचेज करने में दिक्कत आ रही है तो हमें कॉल कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट JNVMATHS dot com के ऊपर लास्ट के ऊपर हमारे कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं। हमारे यूट्यूब की हमारे अबाउट सेक्शन के अंदर भी हमारे कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं, तो वहाँ से आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, फेसबुक पे मैसेज कर सकते हैं, जिस भी सोशल मीडिया से आप जुड़े हों वहाँ से हमें मैसेज कर सकते हैं, ताकि हम आपकी बात समझ सकें और उस पर एक्शन ले सकें या उसका समाधान कर सकें। आज के लिए इतना ही, अगली क्लास में जल्द ही मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।